दोस्तों आपको क्या लगता है कि सिर्फ वीडियो अच्छा होने से आपके वीडियो पर views आ जाएगा, लोग आपके वीडियो को देखने लगेंगे? बिल्कुल गलत, ऐसा नहीं होता है। आप कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, ठीक है, लेकिन आपके वीडियो को लोग नहीं देखेंगे, क्योंकि आपके वीडियो को यूट्यूब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेजेगा ही नहीं, तो आपके वीडियो को देखेंगे कैसे? देखो, अगर आपको अपने वीडियो को वायरल करना है 2023 में, अगर आपको ग्रो करना है, यूट्यूबर बनना है, अपने चैनल से पैसा कमाना है, तो आपको अपने चैनल पर कुछ सेटिंग्स को अप्लाई करना पड़ेगा। जब तक आप सेटिंग नहीं करोगे अपने चैनल पर, तब तक आपके वीडियो पर बिल्कुल भी views नहीं आएगा। आप कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, 2 लाख का कैमरे से वीडियो शूट कर लो, पचास पचास हज़ार के माइक से वीडियो शूट कर लो, वॉइस रिकॉर्ड कर लो, एडिटिंग कर लो अच्छा खासा पीसी लैपटॉप से, लेकिन फिर भी आपके वीडियो को कोई देखेगा ही नहीं। क्यों पता है? क्योंकि यूट्यूब आपके वीडियो को किसी के पास सजेस्ट ही नहीं करेगा, किसी के पास भेजेगा ही नहीं, और जब आपका वीडियो किसी के पास जाएगा ही नहीं तो उस पर views कहाँ से आएगा? दोस्तों सिंपल प्रोसेस है कि आपको अपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेजने के लिए सबसे पहले कुछ सेटिंग को करना पड़ता है, कुछ फीचर्स को इनेबल करना पड़ता है, तभी जाके यूट्यूब आपके वीडियो को समझता है। यूट्यूब आपके वीडियो को समझेगा तभी वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेजेगा, और ज़्यादा लोगों के पास भेजेगा तभी जाके आपके वीडियो पर views आएगा, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आपको कुछ सेटिंग को करना पड़ेगा, नहीं तो आप कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, अच्छे क्वालिटी के साथ वीडियो बना लो, अच्छा वॉइस के साथ बना लो, टाइटल, टैग, थंबनेल, डिस्क्रिप्शन सब कुछ प्रॉपर डाल दोगे, फिर भी आपको वीडियो पर घंटा views नहीं आएगा। मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। और दोस्तों अगर आप भी चाहते हो 2023 में यूट्यूब से पैसा कमाना, यूट्यूब पर ग्रो होना चाहते हो, तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जो कि पर्सनली मैं और मेरे जैसा बहुत सारे यूट्यूबर ने किया है। और सिर्फ मेरे जैसे यूट्यूबर नहीं, मुझसे बड़े बड़े जो क्रिएटर है, मनोज दे, टेक्निकल योगी, जुन्नू की टेक, स्प्रेडिंग ज्ञान, या तो जो भी बड़े बड़े यूट्यूबर है, सब कोई अपने चैनल पर ये सेटिंग को करके रखे हैं, जिसकी वजह से उसके वीडियो पे अच्छा खासा views आता है, वीडियो वायरल जाता है। तो वही सेटिंग के बारे में आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं डेली एक चैनल का प्रमोशन बिल्कुल फ्री में करता हूं, जिसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है, और साथ ही कोई भी प्यारा सा कमेंट कर देना है, क्योंकि हम कमेंट पिकर से एक विनर निकालते हैं जिसका भी कमेंट हाईलाइट हो जाता है, सिंपली उसका चैनल का प्रमोशन कर देते हैं। और दोस्तों इससे पिछले वाले वीडियो के जो विनर हुए हैं यहाँ पे देख सकते हो, तो सिंपली ये भाई का लिंक अपने कम्युनिटी में शेयर कर दिया हूँ, तो सिंपली से जाके भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, भाई को सपोर्ट कर देना। और दोस्तों अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पे भी कर सकते हो, आपको यहाँ पे मेरे यूजर आईडी शो हो रहा होगा, ठीक है। तो दोस्तों चलिए अब बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखना, जो चीज़ बताने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है। जब तक आप इन सारे सेटिंग को On नहीं करोगे तब तक आपके वीडियो पर views नहीं आएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधे चलिए बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ, ठीक है। दोस्तों साइड पे यहाँ पे आपको मेरे मोबाइल का स्क्रीन शो हो रहा होगा, बिल्कुल आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर में आ जाना है, ठीक है। जब आप क्रोम ब्राउजर पे आओगे तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपली आपको क्रोम ब्राउजर में वहाँ पे जाकर सर्च कर देना है। यहाँ पे आपको लिखना है स्टूडियो, देख सकते हैं जिस प्रकार से मैं लिख रहा हूँ, स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम, यहाँ पे देख लो बिल्कुल, ठीक है, स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम इस प्रकार से लिख के आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। सिर्फ सर्च करने से कुछ नहीं होने वाला है। देखो यहाँ पे क्रोम ब्राउजर में आपका जो मेन चैनल है, जिस भी चैनल पे आप ये सेटिंग को On करना चाहते हो, ट्रिक लगाना चाहते हो, सबसे पहले आपका चैनल यहाँ पे लॉगिन होना चाहिए, ठीक है।
जैसे कि मेरा ईमेल आईडी लॉगिन है, जिस चैनल पे मुझे सेटिंग करना है, यहाँ पे बिल्कुल आप लाइव देख लो, इस चैनल पे मेरे सात सौ निन्यानवे सब्सक्राइबर है, बिल्कुल नया चैनल है, ठीक है। इस चैनल पे मैं सारा का सारा सेटिंग ऑन करने वाला हूँ, जिसकी वजह से मेरे वीडियो पर views आएगा। सेटिंग को जब तक ऑन नहीं करूंगा तब तक यूट्यूब समझ ही नहीं पाएगा, हमारे वीडियो पर views ही नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे डैशबोर्ड में ओपन कर लेना है, ठीक है। मतलब आपको आपका चैनल का डैशबोर्ड ओपन कर लेना है क्रोम ब्राउजर में जाके। अगर आपके पास पीसी लैपटॉप है तब तो और अच्छी बात है, नहीं है तो आप मोबाइल में भी कर सकते हो। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखो, सबसे पहले आपको छोटी छोटी चीज़ें बताता हूँ, ठीक है। हर एक स्टेप को समझना जरूरी है, तभी जाके आपका वीडियो रिकमेंड करेगा, सजेस्ट करेगा और आपके वीडियो पर views आएगा, ठीक है। यूट्यूब आपके वीडियो को समझेगा तभी यूट्यूब आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास भेजेगा। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखो कोने में मैं जूम करके दिखा देता हूँ, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग्स का, ठीक है। दोस्तों बिल्कुल ध्यान से देखना, हर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों आप जैसे ही वहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देख लो, कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। सारा का सारा जो ट्रिक होता है अब हमारा स्टार्ट होता है। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है जनरल का, ठीक है। तो जनरल भी होता क्या है, देखो यहाँ पे जो आपको करेंसी दिख रहा है ये आप करेंसी चेंज कर सकते हो। अगर आपका चैनल मोनेटाइज है तो आपका जो पैसा मिलता है यूट्यूब से वो डॉलर में देखना चाहते हो या इंडियन रुपीज़ में देखना चाहते हो, आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं इंडियन रुपीज़ रखा हूँ क्योंकि मुझे इंडियन रुपीज़ में देखना है जब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा तो, तो इसको आप बाद में भी चेंज कर सकते हो। लेकिन मैं आपको यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ। इसके बाद आपको जो सेकंड नंबर में ऑप्शन मिलता है ये वाला, ठीक है। यहाँ पे देखो जनरल चैनल का ये वाला ऑप्शन, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से देख लो। तो आपको सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देना है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहली गलती लोग यहीं पे करते हैं, जिसकी वजह से उसके वीडियो पर views नहीं आता है। सबसे पहला गलती, ठीक है, यहाँ पे देख लो बिल्कुल ध्यान से, आप में से नाइन्टी परसेंट लोग ये गलती किए होंगे। दोस्तों यहाँ पे देखो ऑप्शन मिलता है कीवर्ड का, ठीक है। तो कीवर्ड में लोग क्या करते हैं, यहाँ पे अपने चैनल का नाम डाल देते हैं बहुत सारा। जैसे कि मैंने क्या किया हूँ, अरविंद पंडित, अरविंद पंडित, इस प्रकार से करके बहुत सारा यहाँ पे कीवर्ड डाल दिया हूँ। सबसे पहला गलती यही है। लोग क्या सोचते हैं कि मैं अपने चैनल का नाम यहाँ पे कीवर्ड डाल दूंगा तो मेरा चैनल सर्च में जाएगा, अच्छा खासा रैंक करेगा, लेकिन ये सबसे बड़ी गलती है। दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है पता है, आपका जो भी चैनल है जिस भी नाम से है, आपको अपने नाम का टोटल चार कीवर्ड रखना है, चार से ज़्यादा कीवर्ड नहीं रखना है, दो या चार, उससे ज़्यादा कीवर्ड नहीं रखना है। क्योंकि आप एक ही चीज़ को बार बार लिखोगे तो यूट्यूब क्या समझेगा कि आपका वीडियो वायरल हो जाएगा, आपका चैनल रैंक करेगा। ऐसा नहीं होता है। आप एक ही चीज़ को एक बार लिखो या दो बार लिखो, वो वही रहेगा, वो बदलने वाला नहीं है। तो आप अपने चैनल का नाम को चार बार उल्टा सीधा करके लिख सकते हो। जैसे कि चैनल का नाम है अरविंद पंडित, तो यहाँ पे लिख देना है अरविंद पंडित, अरविंद पंडित, उसके बाद आपको दोनों मतलब मिक्स करके लिख देना है। मतलब कुल मिला के तीन चार पांच बार आप लिख सकते हो टेढ़ा मेढ़ा करके अपना नाम ही, ठीक है। लेकिन एक ही चीज़ बार बार लिखने से कोई फायदा नहीं है, उससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। बस दोस्तों उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो आपको जगह मिलता है टोटल पाँच सौ वर्ड में यहाँ पे लिखने को मिलता है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो किस तरह का कीवर्ड लिखना है। आप जिस भी तरह का वीडियो बनाते हो, सबसे पहले माइंड में बिठा लेना कि आप जिस भी तरह का वीडियोस बनाते हो, अगर आपका टेक का चैनल है, अगर आपका कुकिंग का चैनल है, ब्लॉगिंग का चैनल है, आप जिस प्रकार का चैनल है, ठीक है, अगर आपका टेक का चैनल है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो कि शॉर्ट वीडियो, जैसे कि यहाँ पे डाल देता हूँ शॉर्ट वीडियो वायरल, कैसे करें, ठीक है। यहाँ पे देखो जैसे टैग का एक टॉपिक हो गया, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप यहाँ पे डाल सकते हो वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं, subscriber kaise badhaye, views kaise badhaye, चैनल ग्रो कैसे करें, जो आपके रिलेटेड आप जिस तरह का वीडियो बनाते हो उन सबसे रिलेटेड यहाँ पे कीवर्ड ऐड कर देना है, आपका जो भी टॉपिक हो। अगर आपका ब्लॉगिंग का चैनल है तो आप मोटो ब्लॉगिंग करते हो तो यहाँ पे लिख सकते हो मोटो ब्लॉगिंग, ट्रेवलिंग ब्लॉगिंग, या तो स्पेशल ब्लॉग, फर्स्ट ब्लॉग, इस प्रकार से लिख के यहाँ पे डाल सकते हो। लेकिन आपको अपने चैनल का नाम बार बार नहीं डालना है। अगर आपका गेमिंग का चैनल है तो आप यहाँ पे डाल सकते हो पबजी गेमिंग या तो free fire gaming, free fire clutch, free fire one v four clutch, ठीक है। तो इस प्रकार से जिस टॉपिक को लेकर आप ज़्यादा वीडियो बनाते हो वही टॉपिक डालना है। जैसे कि मैं बना रहा हूँ कि subscriber kaise badhaye, तो सिंपली यहाँ पे लिख देता हूँ subscriber कैसे, चलो यहाँ पे लिख देता हूँ कैसे बढ़ाएं, ठीक है। उसके बाद एंटर करता हूँ, फिर से लिख देता हूँ views kaise badhaye. मान लीजिए मैं इस टॉपिक पे ज़्यादा वीडियो बनाता हूँ तो मैं यही टॉपिक यहाँ पे लिख देता हूँ views kaise badhaye. उसके बाद एंटर करता हूँ। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे कर देना है सेव, ठीक है। बिल्कुल ध्यान से समझ लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब आप इसको सेव कर दोगे तो गाइस आपके सामने यहाँ पे एक और ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे देखो एडवांस सेटिंग, ठीक है। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे लोग सिलेक्ट नहीं करते हैं, जब चैनल नया होता है ना तो एडवांस सेटिंग में यहाँ पे जो ऑप्शन मिल रहा है आपको देखो यहाँ पे ऑडियंस का, ठीक है। ऑडियंस में यहाँ पे आपको जो ऑप्शन मिल रहा है देखो यहाँ पे आपको टोटल तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, बिल्कुल ध्यान से देखना। यहाँ पे आपको टोटल तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। एक है यस, यहाँ पे लिखा है yes set this channel made for kids, और दूसरा no it's not made for kid, और तीसरा I want to review this setting for every video. इसका मतलब होता है क्या है कि अगर आपका वीडियो बच्चा के लिए बनाया जा रहा है तो आप क्या कर सकते हो, yes it's made for kid, मतलब ऊपर वाला सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपका वीडियो जो होता है वो 18 ईयर से नीचे का लोग देख सकते हैं तो आप ऊपर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। लेकिन अगर आप वैसा वीडियो बनाते हो जो कि बड़े लोगों के लिए है, ठीक है, आपका आपका जो वीडियो है वो बच्चे के लिए नहीं है, तो आप सीधे नीचे वाला जो ऑप्शन दिख रहा है no it's made for kid, आपको इसको सिलेक्ट करना है। और नीचे अगर आप I want to review this setting for everyone कर सकते हो तो जब आप वीडियो अपलोड करोगे ना तो उस टाइम आपको वहाँ पे सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा वीडियो अपलोडिंग के टाइम। नहीं तो अगर आप यहीं पे कर लेते हो एक ही बार में तो फिर कभी ऑप्शन नहीं आएगा। जैसे कि मैं कर लेता हूँ no it's not made for kid, ठीक है, तो मैं नो वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लिया हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपली कर देना है, यहाँ पे देखो बिल्कुल ध्यान से, यहाँ पे कर देना है सेव, ठीक है, यहाँ पे कर देना है सेव। जब आप यहाँ पे सेव कर दोगे तो गाइस अब देखो फिर से यहाँ पे आना है आपको सेटिंग में। पहला स्टेप तो हमारा कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद आपको फिर से सेटिंग में आना है। यहाँ पे यहाँ पे आने के बाद देखो फिर से ऑप्शन मिलेगा तो आपको यहाँ पे आ जाना है अपलोड डिफॉल्ट्स में, ठीक है। पहले तो हमने चैनल का सेटिंग लगा दिया है, कीवर्ड लगा दिया है कि कौन कौन से कीवर्ड पे हम ज़्यादा वीडियो बनाते हैं, क्योंकि यूट्यूब को बताना पड़ेगा कि हम इस तरह के वीडियोस बनाते हैं, जैसे कि subscriber kaise badhaye इस तरह का मैं बना रहा हूँ, views kaise badhaye इस तरह का बना रहा हूँ। तो आप भी जिस तरह का वीडियोस बनाते हो आपको वहाँ पे कीवर्ड में डाल के कर देना है, एंटर कर देना है, सेव कर देना है, ताकि दो चार हफ्ते बाद, पाँच दस दिन बाद वो कीवर्ड ऑटोमेटिक रैंक करने लगेगा। और उन सब कीवर्ड से रिलेटेड जब आप वीडियो बनाओगे ना तो उस वीडियो पर डेफिनेटली अच्छा खासा इंप्रेशन बढ़ेगा, और इंप्रेशन बढ़ेगा तब तो आपको वीडियो पर views आते ही रहेगा, कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है।
दोस्तों उसके बाद देखो यहाँ पे अपलोड डिफॉल्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया हूँ। क्लिक करने के बाद क्या है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे है बेसिक इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये क्या होता है बिल्कुल ध्यान से देखो, आप चाहो तो अपने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी कुछ लिख के रख सकते हो ताकि जब आप वीडियो अपलोड करोगे तो बार बार आपको लिखना ना पड़े, ठीक है। कुछ कॉमन चीज़ें होता है, जैसे कि मैं यहाँ पे अपने कॉन्टैक्ट यस जो हुआ होता है हमारा लिंक वगैरह, इंस्टाग्राम फेसबुक वगैरह का, ये सब मैंने एक ही बार देख के रख दिया हूँ, क्योंकि मैं जब वीडियो अपलोड करूँगा तो बार बार ये सब चीज़ डालना नहीं पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो विजिबिलिटी है इसको हमेशा आपको अनलिस्टेड रखना है। अनलिस्टेड में ही वीडियो अपलोड किया जाता है तब जाके सही प्रोसेस से वीडियो पब्लिश होता है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे देखो आप चाहो तो टैग भी यूज कर सकते हो, मतलब अगर आप यहाँ से टैग लगा दोगे ना तो आपको बार बार टैग लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब वीडियो अपलोड करोगे तो वो ऑटोमेटिक वो वीडियो में आपका टैग आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन में। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको उसके बाद दिखता है यहाँ पे एडवांस सेटिंग। यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, यहाँ पे आपको सबसे पहले ये देखो, अगर ये चीज़ आपने सीख लिया तब टेंशन नहीं है, यूट्यूब समझने लगेगा कि आप किस तरह का वीडियो अपलोड करते हो। आप कितना भी अच्छा वीडियो बना लो, ठीक है, जब तक यहाँ पे सारे सेटिंग को सही से नहीं करते हो तब तक यूट्यूब समझ नहीं पाएगा कि आपके वीडियो में है क्या, और जब आपके वीडियो को यूट्यूब समझेगा ही नहीं तो वो किस लोगों के पास भेजेगा। अगर आपका गेमिंग का चैनल है, अगर आप गेमिंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हो और अगर आपका वीडियो दूसरे लोगों के पास भेज देगा तो उससे व्यूज़ थोड़ी आएगा। सबसे पहले यूट्यूब समझेगा कि ये किस तरह का चैनल है, किस तरह का ये वीडियो बना रहे हैं, तो वैसे ही ऑडियंस के पास आपके वीडियो भेजेगा। नहीं तो मान लीजिए अगर आपका गेमिंग का चैनल है, आप गेमिंग से रिलेटेड वीडियो बनाते हो और अगर आपका वीडियो मेरे पास भेज देगा तो मैं आपके वीडियो को क्यों देखूंगा, क्योंकि मुझे गेमिंग में इंटरेस्ट नहीं है। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको यूट्यूब को बताना पड़ेगा कि आप किस तरह का वीडियोस बनाते हो। यहाँ से आप बता सकते हो, अगर यहाँ से बता दिए तो यूट्यूब आपको जो आपका ऑडियंस होता है, एक्चुअल में आपका जो वीडियो होता है, आपका वीडियो वैसे ही ऑडियंस के पास भेजेगा जो कि उस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं। जैसे कि अगर आपका गेमिंग का चैनल है तो वो गेमिंग वाले ऑडियंस के पास ही आपका वीडियो भेजेगा ताकि आपके वीडियो पर views बढ़ेगा। उसके लिए आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग को करना पड़ता है। सबसे पहले देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो लाइसेंस दिख रहा है आपको यहाँ पे हमेशा स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस को रखना है, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपको वीडियो को कोई यूज़ नहीं कर सकता है, आप अगर कोई यूज़ करे तो आप उसमें कॉपीराइट स्ट्राइक वगैरह दे सकते हो। नहीं तो अगर देखो यहाँ पे ऑप्शन और मिलता है क्रिएटिव कॉमन, जो इसको अगर आप सिलेक्ट कर लेते हो तो आपके वीडियो को कोई भी आसानी से यूज कर सकता है, आप कॉपीराइट वगैरह कुछ नहीं दे पाओगे, ठीक है। तो हमेशा आप यहाँ पे स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस को सिलेक्ट कर लेना है, पहला चीज़। एंड दूसरा चीज़ क्या है पता है, कैटेगरी। यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, आपका वीडियो आप जिस तरह का वीडियोस बनाते हो यहाँ से आपको उसी प्रकार का कैटेगरी लेना है, समझ रहे हो। अगर आपका गेमिंग का चैनल है तो आप यहाँ से गेमिंग ले सकते हो। जैसे कि गाइस यहाँ पे देखो, ठीक है, ये गेमिंग का है, ठीक है। अगर आपका गेमिंग का चैनल है तो आप यहाँ पे गेमिंग सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपका कॉमेडी का चैनल है तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो ऑप्शन मिल जाता है कॉमेडी का, ठीक है, ये वाला आप कॉमेडी को सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपका मान लीजिए आपका ब्लॉग का चैनल है तो आप यहाँ पे पीपल एंड ब्लॉग ये सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आपका जिस भी कैटेगरी का चैनल है आपको सिंपली वही चीज़ यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, बिल्कुल ध्यान से। अगर आप सेलेक्ट नहीं करोगे तो यूट्यूब समझेगा ही नहीं कि किसके पास भेजना है, तो इस चीज़ को हमेशा अपने माइंड में ध्यान रखना है, ठीक है। क्योंकि अगर आप वीडियो बनाओगे गेमिंग का, ठीक है, अगर आप गेमिंग का वीडियो बनाओगे और अगर आप सर्च कर लोगे न्यूज़ एंड पॉलिटिक्स तो फिर यूट्यूब समझ ही नहीं पाएगा आपके वीडियो में है क्या। न्यूज़ एंड पॉलिटिक्स वाले के पास आपका वीडियो भेज देगा और वैसे में आपके वीडियो पर views ही नहीं आएगा।
क्योंकि गाइस अगर आपका वीडियो गेमिंग का है तो गेमिंग वाले ऑडियंस के पास भेजेगा तभी तो उस पर views आएगा ना। नहीं तो अगर आपका गेमिंग का चैनल है, ठीक है, गेमिंग का चैनल है और आपका जो वीडियोस होता है, आपका जो कैटेगरी होता है वो मान लीजिए यहाँ पे न्यूज़ एंड पॉलिटिक्स हो गया, तो यूट्यूब तो भेजेगा न्यूज़ एंड पॉलिटिक्स के पास, जिससे होगा क्या कि आपके वीडियो पर views नहीं आएगा। तो सबसे पहला चीज़ क्या है कि आपको सही से अपना कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो अगर गेमिंग का चैनल है तो आपको यहाँ पे गेमिंग वाले कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आ जाना है लैंग्वेज में। यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करके आप कौन सी लैंग्वेज में वीडियोस बनाते हो सबसे पहले ये डालना है। जैसे कि मैं हिंदी में बनाता हूँ तो यहाँ पे मैं ए डाल देता हूँ हिंदी, ठीक है। अगर आप इंग्लिश में बनाते हो तो आपको इंग्लिश डाल देना है। लैंग्वेज डालोगे तभी तो वैसे ऑडियंस के पास भेजेगा। मान लीजिए अगर आपका इंग्लिश का वीडियोस है तो इंग्लिश वाले व्यूअर्स के पास भेजेगा। तो उसी प्रकार से आपको यहाँ पे लैंग्वेज डालना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद देखो ये सब जो यहाँ पे दिख रहा है कैप्शन सर्टिफाइड, ये सब कोई ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे देखो टाइटल डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज क्या है, यहाँ पे लिखा है इंग्लिश। तो चलिए मैं इसको भी यहाँ से हिंदी कर देता हूँ। आपको जो टाइटल डिस्क्रिप्शन जिस लैंग्वेज से लिखते हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि मेरे यहाँ पे क्या है, एक मिनट मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे है मेरा इंग्लिश, ठीक है। तो चलिए मैं इसको इंग्लिश कर देता हूँ। अगर आप हिंदी से लिखते हो तो आपको हिंदी सेलेक्ट कर लेना है, अगर आप इंग्लिश से लिखते हो तो इंग्लिश सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसी प्रकार से अब दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखो कमेंट का जो ऑप्शन मिल रहा है इसको यहाँ पे अलाउ रखना है, क्योंकि कोई भी यूजर्स आपका यहाँ पे कमेंट कर सकता है। यहाँ पे आपको डिसेबल नहीं करना है, क्योंकि जितना ज़्यादा कमेंट रहेगा उतना ज़्यादा आपका इंगेज बढ़ेगा। तो दोस्तों ये सब कुछ सेटिंग था जिसको आपको सबको अप्लाई कर लेना है। अप्लाई करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे कर लेना है सेव, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करके सेव कर लेना है। फिर जब यह सेव हो जाएगा तो कुछ टाइम तक आपको वेट करना है, कुछ टाइम नहीं कुछ दिन तक, क्योंकि सारा सेटिंग जो होता है एक्टिव होने में कुछ टाइम लगता है। दो चार पाँच दस दिन तक आपको वेट करना है। उसके बाद जो जो कीवर्ड आपने ऐड किया है सारा का सारा कीवर्ड रैंक करने लगेगा, और उन सब कीवर्ड के ऊपर कोई भी कीवर्ड के ऊपर अगर आप वीडियो बनाओगे तो उस वीडियो का इंप्रेशन ऑटोमेटिक यूट्यूब बढ़ा देगा, अच्छा खासा रिस्पॉन्स आएगा, ठीक है। तो दोस्तों फटाफट से जाओ इन सारे सेटिंग को On करो और कमेंट करके बताना कि वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।